Hello friends, good morning, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मैंने पहले ही बता दिया था कि आज से एक बार फिर से आपकी सुबह की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। हालांकि ये लाइव क्लास के तौर पर अभी स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जल्द ही उसमें भी आपकी स्टार्ट कर दी जाएगी। तो आज की क्लास में आपको एकदम सिलेक्टेड संस्कृत के क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चंस आपके यूपी टेट supertet के लिए एकदम सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, अन्य एग्जाम में भी ज़रूर पूछे जाते हैं। तो आप लोग इन क्वेश्चंस को देखिएगा, समझिएगा। सिर्फ 20 क्वेश्चंस कम से कम समय में हम लोग व्याख्या के साथ समझते हुए कवर करेंगे। आप भी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और डेली सभी क्लासेस से जुड़ते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, एक एक क्वेश्चन को देखते हैं, सभी क्वेश्चंस को समझिए और आंसर करना मत भूलिएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, गृहे इत्यस्य विशेषण पदम किम। गृहे इस पद में विशेषण पद क्या होगा? तो इसमें आपको विशेषण पद ढूंढना है, चारों में से कौन सा हो जाएगा। तो विशेषण पद के रूप में हम एक ही और एक ही को संस्कृत में हम कहते हैं एकस्मिन। सही आंसर इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जो विशेषण पद के रूप में गृह में प्रयोग किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, शुद्ध वाक्यम अस्ति, इनमें से आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है। वृष्टि भवानी स्वाहा, वृष्टि भवस्यति, गुरुवे नमेत या फिर भवान जलम पिब। तो दोस्तों इनमें से जो सबसे शुद्ध वाक्य है, शुद्ध वाक्य को जानने के लिए आपको धातु रूप और शब्द रूप इन दोनों का पूर्ण ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है। इसके बिना आप लोग शुद्ध वाक्य चयन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे सही ऑप्शन ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, वृष्टि भवानी, ये सबसे शुद्ध वाक्य दिया गया। वृष्टि का मतलब होता है बारिश, भवानी हो रही है, होती है, इस रूप में हम बता सकते हैं। तो इसका सही ऑप्शन ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, याद रखिएगा। वेरी गुड, प्रत्येक क्वेश्चन को समझते रहिए और आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, छात्रः अनीतेषु पादपेषु फलानि वृक्षाः खाली स्थान सन्ति। तो इसमें आपको खाली स्थान भरना है। खाली स्थान के रूप में हम यहाँ पर किस पद का प्रयोग कर सकते हैं, कथम अपि एव या फिर अधुना। तो दोस्तों यहाँ पर छात्रे अनीतेषु पादपेषु फलिनः वृक्षाः सन्ति, तो यहाँ भी या ही का प्रयोग कर सकते हैं और भी को हम संस्कृत में अपि के रूप में लिखते हैं। तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों एक एक क्वेश्चन को समझते जरूर रहिएगा, आगे आपको पूरी व्याख्या के साथ एक एक क्वेश्चन समझाते चलेंगे जिस क्वेश्चन में कुछ समझाने वाला होगा। आदाय इत्यर्थ का उपसर्ग, उपसर्ग वे पद होते हैं जो किसी वाक्य में पहले, किसी शब्द में पहले लगा दिए जाते हैं। संस्कृत में आपको हमने बताया था प्रदाय उपसर्ग टॉपिक हम आपको अलग से संस्कृत में पढ़ा चुके हैं। प्रदाय आदाय यानी कि इसका मतलब होता है प्रा आ, ये जो आगे लगा लगे हुए हैं इन्हीं को उपसर्ग कहा जाता है।
और यहाँ पर आपका आ शब्द लगा हुआ है तो बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आ यहाँ पर उपसर्ग पद हो जाएगा। प्रत्यय शब्द पीछे लगते हैं, अंत में लगते हैं, और संस्कृत में प्रत्यय बहुत ही ज़्यादा टफ हैं, उनको हम अलग एक क्लास में समझा चुके हैं। अगर आप लोगों ने उस क्लास को ना देखा हो तो लिंक नीचे दिया गया, उस क्लास को जरूर देख लीजिएगा। नयनम में प्रकृति प्रत्यय क्या है? नयनम में आपको बताना दोस्तों, तो आप याद रखिएगा नम लगा हो तो नम जब अंत में लगता है वहाँ पर ल्युट प्रत्यय होता है, और लिट आपको चारों में देखने को मिल रहा है, यानी कि फिर से कंफ्यूजन हो गया। और लिट धातु के साथ हमेशा क्या लगता है, आगे आपका जो मेन धातु होती है, मुख्य जो धातु होती है वो लिखी जाती है। तो इसका सही आंसर यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, नी प्लस ल्युट, इससे बनता है नयनम। इसके अलावा श्रु प्लस ल्युट श्रवणम। इस प्रकार से कोई भी पद ले लीजिएगा, उसकी मुख्य धातु और अंत में ल्युट लगा देंगे तो उसका सीधे सीधे वाक्य बन जाएगा जिसमें अंत में नम लगा हुआ आपको देखने को मिलेगा। तो फाइव नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्या दिया गया क्वेश्चन नंबर सिक्स, संस्कृत शब्द में वचनों की संख्या कितनी होती है? संस्कृत में आपको वचन बताने हैं। कल परसों हमने आपको हिंदी की शाम को लाइव क्लास दी थी, उसमें हमने आपको हिंदी में वचन बताए थे, दो होते हैं। जब बात संस्कृत की होगी तो यहाँ पर आपके तीन वचन होते हैं। एक आपका एक वचन होता है, दूसरा आपका द्विवचन होता है, तीसरा आपका बहुवचन होता है। ये तीनों वचन आपके संस्कृत में होते हैं, याद रखिएगा। और जब बात हिंदी की करेंगे तो वहाँ पर द्विवचन कट जाता है, एक वचन और बहुवचन, ये दोनों वचन होते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका वचन पर ही आधारित है। इनमें से द्विवचन का पद है, तो इनमें से आपको बताना कौन सा पद ऐसा है जो कि द्विवचन से संबंधित है। यह भी आप लोग तब जान पाएंगे जब आपको शब्द रूप याद होंगे, तो आपको पता लगेगा एक वचन में कैसे वाक्य लिखते हैं, शब्द लिखते हैं, द्विवचन में कैसे और बहुवचन में कैसे लिखे जाते हैं। तो दोस्तों आपको याद होगा मुनि शब्द रूप के अंतर्गत प्रथमा विभक्ति में आपको मुनि मुनि इस प्रकार से लिखते हैं, तो यानी कि द्विवचन में क्या हो जाएगा, मुनि शब्द हो जाएगा, इकारांत के अंतर्गत आता है और इसका सही आंसर आपका सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नमस्ते का विच्छेद क्या होगा? दोस्तों नमस्ते पद आपको दिया गया, इसका आपको संधि विच्छेद बताना है और कम से कम आपके हंड्रेड परसेंट मानिए दो अंक संधि विच्छेद से जरूर पूछे जाएंगे और इसका आपका सही आंसर नमः प्लस ते यानी कि नमस्ते, ये पद बनकर आ जाएगा। उदाहरण किस संधि का है? तो ये सीधे सीधे विसर्ग संधि का उदाहरण है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। लोकायम, में संधि बतानी है आपको, लोका लोको अयम में संधि बतानी है। इस प्रकार का पद आपको देखने को मिले तो आप लोगों को आंख बंद करके किस पर टिक मार देना है, पूर्व रूप संधि पर। पिछले दो वर्षों से यूपी टेट में देखा गया है कि पूर्व रूप संधि और पर रूप संधि हंड्रेड परसेंट पूछी जाती है और दोनों सबसे इजी संधि हैं, इनसे इजी कोई संधि नहीं है। आंख बंद करके भी आप लोग टिक मार देंगे तब भी सही हो जाएगा। जब भी आपको अयम इस प्रकार का आ बना हुआ मिले तो आपको हमेशा याद रखनी है पूर्व रूप संधि होगी। ए प्लस ओ, ए या फिर ओ, ये पद आपको पहले मिलते हैं, अंत में आपको आ मिलता है और इनसे मिलकर के ये बन जाता है आपका अयम। तो लोको अयम इस प्रकार से लिखा जाएगा और इसे आपका पूर्व रूप संधि के अंतर्गत आता है। इसी प्रकार से इससे भी इजी कोई संधि है तो वो पर, पर रूप संधि है। प्रे प्ल, प्रे प्लस एसते तो प्रेजते बन जाएगा। इस प्रकार से सीधे एक ही मात्रा लग जाए तो वहाँ पर आपकी पररूप संधि होती है। यह भी आपको पढ़ाया नहीं है, अलग से पढ़ा देंगे तब आप लोग इसको भी अच्छे से समझ लोगे। अगला क्वेश्चन टेन नंबर क्वेश्चन, चक्रपाणि का विच्छेद क्या होगा? चक्रपाणि हिंदी में समझिए पहले, चक्र है हाथ में जिनके, किसका उदाहरण है? बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। समास विग्रह यहाँ पर आपसे पूछा गया है और समास विग्रह बहुव्रीहि समास में यस्य सह लग जाता है और यस्य सह आपको तीनों पदों में देखने को मिल रहा है। लेकिन जब हम सही संधि समास विग्रह की बात करेंगे तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा चक्रम पाणो यस्य सा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल क्लियर दिया गया है, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। सौंड आदि शब्दों के साथ समास होता है। सौंड आदि शब्द, सौंड जो होता है चालाक या दुष्ट के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला शब्द है। और हम संस्कृत के सूत्र की बात करें तो सप्तमी सौंडम इस प्रकार से कहा जाता है, यानी कि सप्तमी तत्पुरुष के अंतर्गत सौंड शब्द का प्रयोग किया जाता है। और इसका आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। तत्पुरुष समास के कई प्रकार होते हैं, उसी के अंतर्गत एक व्याधिकरण तत्पुरुष होता है। व्याधिकरण तत्पुरुष में सप्तमी तत्पुरुष के अंतर्गत ये आपका सौंड शब्द का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, महान चा असौ राजा, क्या लिखा है? महान चा असौ राजा, महाराजा इत्यर्थ का समास। महान चा असौ राजा यानी कि राजा की विशेषता बताई गई है। चा असौ आ जाए तो आप लोगों को याद रखना विशेषता की बात हो रही है, महान राजा है यानी कि महाराजा। लेकिन आपको उदाहरण तो ऐसा दिख नहीं रहा है, इसमें ऑप्शन तो दिख नहीं रहा है कि कर्मधारय समास कर दें, लेकिन यहाँ से आपको एक बात पता लगेगी कि कर्मधारय समास का एक अन्य नाम भी होता है, वो नाम होता है समानाधिकरण तत्पुरुष। समानाधिकरण तत्पुरुष हम कर्मधारय समास को ही कहते हैं। और ये आपका महाराजा, महापुरुष और जितने भी आपके कर्मधारय समास के उदाहरण होते हैं वे सभी आपके इसके अंतर्गत आ जाते हैं। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। अग्नि का विलोम शब्द बताना, अग्नि का विलोम क्या हो जाएगा? सीधे सीधे पता है अग्नि का विलोम जल हो जाएगा, सीधे टिक मार दीजिए तुरंत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है अंबरम का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अंबर का पर्यायवाची शब्द बताना है आपको। अंबर का विलोम शब्द बताना, पहले बाद में बात करेंगे, पहले पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची अंतरिक्ष होता है। अंबर को क्या आकाश कहते हैं, यानी कि जो हमारे आसपास ऊपर जो दिखाई देता है, आसमान दिखाई देता है, वो अंबर के अंतर्गत आता है और इसी को हम अंतरिक्ष भी कहते हैं। अंबर का विलोम अभी आपके बीएड के पेपर में आया था और उसका आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अवनी। ठीक है, अवनी किसको कहते हैं? पृथ्वी को कहते हैं, धरती को कहते हैं, लेकिन अंबर जब पूछा जाएगा तो आपको याद रखना अवनी। इसके बाद इंदु जो लिखा हुआ है, इंदु कहते हैं हम लोग चंद्रमा को, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रतिकूल का अर्थ बताना आपको। प्रतिकूल कि परिस्थितियाँ हमारे प्रतिकूल हैं, यानी कि परिस्थितियाँ हमारे विपरीत हैं। सही आंसर यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, नाम से नचिकेता है, तो इसमें आपको बताना है इसका जो संस्कृत में वाक्य बनेगा वो क्या बनेगा। नाम से नचिकेता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नामना नचिकेता। तो दोस्तों देखिए ये वाक्य प्रयोग आपके एक दो अंक के आएंगे और सीधे आप लोगों को देखना है, अगर समझ में आ जाए तो कर लीजिएगा, नहीं तो इसमें ज़्यादा आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, समझते जरूर रहिएगा। लेकिन अगला, छाएब मैत्री खल जना नाम में भर्तृहरि ने दुष्ट और सज्जनों की मित्रता को कैसा बताया है? दोस्तों भर्तृहरि संस्कृत साहित्य, लौकिक साहित्य में नाम सुना होगा, इनकी प्रमुख रचना का नाम है नीति शतक। क्या रचना का नाम है? नीति शतक। नीति परक दोहे इसके अंतर्गत इन्होंने दिए हैं। वैराग्य शतक ये भी इनकी रचना का नाम है। और नीति शतक में इन्होंने एक सूत्र, एक श्लोक बताया है, छाएब मैत्री खल जना नाम, यानी कि दुष्ट और सज्जन की मित्रता कैसी होती है? छाया के समान होती है, घटती पहले घटती है फिर बढ़ती है, इस प्रकार से इन्होंने बताया है। दुष्ट और सज्जन की मित्रता कैसी बताई है? छाया के समान बताई। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, समझते रहिएगा और आंसर जरूर करते रहिएगा सभी लोग। दोस्तों रात को नौ बजे डेली आपके लिए लाइव क्लास लाते हैं, उसमें जुड़िएगा। और दोस्तों आज से आपकी जो भी क्लास होगी उसकी पीडीएफ आपको तुरंत के तुरंत टेलीग्राम चैनल पर दे दी जाएगी। आज की इस संस्कृत की क्लास की पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल सफलता मंत्र से डाउनलोड कर सकते हैं। तुरंत जा करके लिंक नीचे दिया गया, उस लिंक पर क्लिक करिएगा, तुरंत आपको पीडीएफ वहां पर मिल जाएगी। अच्छे से अपनी पूरी तैयारी करिए। यूपी टेट के बिगुल बज चुका है और आप लोग अच्छे से तैयारी में जुटे रहिए। अगर आपको कोई भी डाउट होता तुरंत आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं, तुरंत आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, शस्त्र छंद शास्त्र में लघु गुरु के संकेत बताना। लघु का मतलब होता है छोटा, गुरु का मतलब होता है बड़ा। लघु के अंतर्गत आपकी एक मात्रा आती है और गुरु के अंतर्गत आपकी दो मात्राएं आती हैं, और दो मात्रा को हम इस प्रकार से, एक मात्रा को इस प्रकार से लिखते हैं। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। छंद के अंतर्गत इनको समझा जाता है, आप लोग समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं अब आज के अंतिम क्वेश्चन पर। हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है अभिनव कादम्बरी किसकी रचना है? अभिनव कादंबरी पूछा गया दोस्तों। अगर केवल कादंबरी दिया होता तो आपको क्या आंसर करना ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना। कादंबरी के रचनाकार कौन है? जब यहाँ पर पूछा गया अभिनव कादंबरी तो अहोबिल नृसिंह नाम सही हो जाएगा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आज के सभी ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की क्लास आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हो तो दोस्तों एक बार जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, सभी लोग क्लासेस से जुड़े रहिएगा। रात को नौ बजे लाइव क्लास होती है, आज फिर से होगी, डेली क्लास चलती है, उन क्लासेस को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कोई भी डाउट हो तो तुरंत आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर। मिलते हैं रात को नौ बजे की क्लास में।